अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं tasnim Khan. आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो आइए देख लेते हैं मैं आज अपनी किचन में क्या बनाने वाली हूँ। तो आज मैं अपनी किचन में बनाने वाली हूँ chicken Afghani की recipe. तो आइए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट। तो जिसके लिए मैंने छह सौ ग्राम chicken ले लिया, इसे मैंने वॉश करके रख लिया है। एक सौ पचास ग्राम मैंने दही ले लिया है, इसे मैंने हल्का सा फेंट लिया है। एक सौ पचास ग्राम मैंने अमूल की फ्रेश क्रीम ले ली है, आप घर की जमी हुई मलाई भी ले सकते हैं। मसालों में हमने ले लिया है, एक चम्मच मैंने kasuri methi ले ली है, एक चम्मच मैंने chaat masala ले लिया है, half chammach मैंने काली मिर्चों का पाउडर ले लिया है, एक चम्मच मैंने Garam Masala ले लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक लें। एक lemon Josh ले लिया है मैंने, ginger garlic paste ले लिया है एक चम्मच, छः से सात मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं, दस से बारह काजू लिए हैं। इसका हम मोटा मोटा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आइए पकाना शुरू करते हैं। तो हरी मिर्च और काजू का पेस्ट बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। तो इसे एक बाउल में हम डाल देंगे। क्रीम भी हम इसी में डाल देंगे, दही भी डाल देंगे, ginger garlic paste भी हम अपना यहीं ऐड कर देंगे और सारे मसाले जो मैंने आपको बताए हैं, lemon Josh, इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़े थोड़े chicken हम डालकर मिक्स करते जाएंगे, थोड़े थोड़े पीसेस हम करके डालते जाएंगे और इन्हें मिक्स करते जाएंगे। सभी को डालकर हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो सभी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसमें हम कटोरी रखेंगे और जलता हुआ चारकोल रखेंगे और एक चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसे ढककर हम इसे हम छोड़ देंगे। तो chicken को हमारे रखे हुए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं और जो हमने इसमें चारकोल का स्मोक दिया था ये बहुत अच्छी तरीके से इसमें आ चुका है। तो इसे निकाल देंगे। तो आइए इसे पका लेते हैं। तो जिसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है, पैन को हमने अपने गरम कर लिया है। इसमें एक बड़े चम्मच के करीब इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे और इसे गर्म हो जाने देंगे।
तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक पीस हम इस तरह से उठाते जाएंगे और इस तरह से करके हम डालते जाएंगे। ऐसे थोड़ा दूर ही अच्छी तरीके से हम gravy को हम अपने बचा बचाते हुए इसे निकाल कर डालेंगे अच्छी तरीके से। इसी तरीके से हम सभी को बिछा देंगे। तो देखिए सभी पीसेस को हमने अच्छी तरीके से लग डाल दिया है। अब इसे हम एक तरफ से अच्छी तरीके से हो जाने देंगे, फिर हम इनकी साइडें चेंज करेंगे और इन्हें अच्छी तरीके से हम कुक कर लेंगे। बिल्कुल गोल्डन सा कलर आ जाए इन पर अच्छी तरीके से। देखिए ऐसा इस तरीके से से हो जाने देंगे। तो देखिए सभी की हमने साइडें चेंज कर ली हैं, कितना अच्छा सा इनका कलर आ गया है एक साइड से। तो दूसरी साइड से भी हम इसी तरीके से इन्हें कुक कर लेंगे। ये खाने में बहुत ही मज़े की लगती है recipe, आप लोग ये ज़रूर ट्राई करें। और जो इसमें चारकोल की स्मोक दी जाती है वो बहुत ही मज़े की इसमें आती है। आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर पर बनाकर खाया है, लगेगा आपको कि आपने सच में इसे रेस्टोरेंट में ही खाया है। अब पाँच से सात मिनट तक हम इसे ढककर कुक कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे ढककर पाँच से सात मिनट तक कुक कर लिया है। तो gravy के ड्राई होने तक हम इसे हम कुक कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा सा इसका कलर आया है। तो देखिए चिकन हमारा अच्छी तरीके से हो चुका है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। देखिए चिकन को हमने अपने निकाल लिया है। उसी पैन में हम जो बाकी का बचा हुआ ऑयल है उसी में हम अपनी gravy डाल देंगे और डालकर हम फटाफट से इसे चला देंगे, नहीं तो हमारा दही है वो फट जाएगा। तो इसे चलाते हुए हम अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे। तो चलाते हुए हम इसे अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे। हम इसे ज़्यादा ही ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट ही इसे कुक करना है। gravy के लिए हमने इसमें काजू का इस्तेमाल किया है। अगर आपको gravy ना नहीं चाहिए तो आप इसी तरीके से आप इसे बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही मज़े की recipe बनती है। तो दो दो से तीन मिनट तक हमने इसे कुक कर लिया। अब इसमें हम अपना चिकन ऐड कर देंगे।
इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसे चला लेंगे। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। एक मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। तो देखिए एक मिनट तक हमने इसे कुक कर लिया है। तो बनकर हमारी chicken Afghani gravy बनकर तैयार है। तो इसे कर लेंगे डिश आउट, गैस कर देंगे ऑफ। तो देखिए कितनी शानदार सी हमारी chicken Afghani gravy बनकर तैयार है। तो जाइए आप भी बनाकर खाइए। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करना, दोस्तों फैमिली में शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के अपना ख्याल रखिए, मुझे भी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।